Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत सा मल्टी कलर में डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें टू के मल्टीपल प्लस वन करके फंदे लेने होंगे। ये चार लाइनों का डिज़ाइन है, लेकिन आठ लाइनों में बन के कंप्लीट होगा। फ्रेंड्स, शुरू की चार लाइनों में आपने फ़र्स्ट और फोर्थ रो में एक कलर यूज़ करना है और सेकंड और थर्ड में हमने एक कलर यूज़ करना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन बनाना। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर बनाने के बाद उल्टी तरफ़ से बेसिक रो बनानी है। पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बनाना है। ये हमारी उल्टी साइड है। ये बेसिक रो हमने सिर्फ़ एक बार बनानी है जब हमने डिज़ाइन को स्टार्ट करना है। यहाँ पे मैंने टू के मल्टीपल प्लस वन करके फंदे लिए हुए हैं। यहाँ पे ग्यारह फंदे मैंने लिए हुए हैं। इसमें बेसिक रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है उल्टी साइड में। अब आते हैं सीधी साइड में। फ्रेंड्स, अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। डिज़ाइन के फ़र्स्ट रो को हमने बेस कलर से ही बनाना है। पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। अब एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। पूरी रो को हमने ऐसे ही बुनना है। एक फंदे को हम स्लिप करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदे को हम स्लिप करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे करके लास्ट के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे क्योंकि ये हमारी सीधी साइड है। इसमें फ़र्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं सेकंड रो बैक साइड में। अब यहाँ पे हमने ऊन का कलर चेंज करना है। इस तरह ये डिज़ाइन की हमारी सेकंड रो है। यहाँ पे हमने ऊन का कलर चेंज कर देना है। एज के फंदे को आप उल्टा बुन लीजिए। अब हमने क्या करना है, जो फंदे हमने यहाँ बुने थे उसको हम स्लिप करेंगे और जो हमने स्लिप किया था उसको बुनेंगे। तो ये वाला फंदा हमने बुना था तो इसको हम स्लिप कर लेंगे, इसको बुनेंगे नहीं, स्लिप कर लेंगे। अब ये वाला फंदा हमने स्लिप किया था तो इस फंदे से हम एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा बना लिया है, यार्न ओवर करेंगे और दूसरी बार फिर इसी फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे और जो स्लिप किया था इधर फंदा उसका हम एक से तीन बना लेंगे। इधर ध्यान दीजिए, ये जो लूप सा दिखाई दे रहा है इसके जो बीच में फंदा होता है वो हमारा स्लिप वाला फंदा होता है। अब ये फंदा हमने बुना था, इसको हम स्लिप कर लेंगे। ये लूप के अंदर जो फंदा है ये हमने स्लिप किया था तो इसको हम बुन लेंगे, यानी एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा उल्टा बुन लिया, यार्न ओवर करा और दूसरी बार फिर इसी फंदे को हमने उल्टा बुन लिया। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे के तीन फंदे बनाएँगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं सीधी साइड में। अब सीधी साइड में पहले वाले एज के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, दूसरे वाले फंदे को भी हम स्लिप कर लेंगे। इसको धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। ये तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ हम उल्टा बुन लेंगे। धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा हम जो स्लिप किया था उसको इधर भी स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदों का एक कर देंगे हम उल्टा बुनते हुए। धागे को पीछे करेंगे। फ्रेंड्स, धागे को आगे पीछे करना हमने नहीं भूलना है। पीछे करके एक फंदा स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर से ही तीन फंदों का एक कर देंगे हम उल्टा बुनते हुए। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये तीन फंदों को एक साथ हम तीन का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। धागे को पीछे करेंगे, फंदा हम स्लिप कर लेंगे और लास्ट वाले एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फोर्थ रो बैक साइड में। और फ्रेंड्स, यहाँ पे फोर्थ रो में हमने क्या करना है, फिर से हम बेस कलर को लाएंगे। डिज़ाइन की फोर्थ रो है, पूरी रो को हमने उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। ये बेस कलर हमारा फर्स्ट रो में चला है और फोर्थ रो में। फ्रेंड्स, यहाँ मल्टी कलर में हम डिज़ाइन बना रहे हैं तो आपने सेकंड और थर्ड रो में कलर चेंज करते हुए जाना है। अपने मन चाहे कलर लगा के इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। इस तरह डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है, जो कि पूरी हमने उल्टी उल्टी बनी थी। अब आते हैं सीधी साइड में। फ्रेंड्स, वैसे चार लाइनों का डिज़ाइन है, यहाँ बन बन गया है हमारा, लेकिन आगे की चार लाइनें हमने और बनानी है, तब जाके हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट होगा। अब हमने क्या करना है, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ये वाला जो फंदा है इसको हमने स्लिप करना है और ये जो डिज़ाइन बना है इसके ऊपर वाले फंदे को हमने बुनना है। बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। पहले फंदे को एज के फंदे को स्लिप कर लेंगे, ध्यान से देखना है। पहले फंदे को हमने स्लिप कर लिया है, धागा हमारा अपनी तरफ ही है। और फ्रेंड्स फ्रेंड्स देखिए डिज़ाइन की हमारी फिफ्थ रो है। पहले फंदे को हमने स्लिप कर लिया है, धागा अपनी तरफ है, अपनी तरफ ही रहेगा धागा। एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे। जो डिज़ाइन के ऊपर वाला फंदा है इसको हमने बुनना है, बस ये ध्यान रखना है। ये वाला फंदा है इसको हमने स्लिप करना है, डिज़ाइन के ऊपर वाला ये डिज़ाइन है इसके ऊपर वाले फंदे को हमने बुनना है।
एक फंदा हम स्लिप करेंगे, जैसे हमने फ़र्स्ट रो में बनाया था, और एक फंदा हम बुनेंगे। इस वाले फंदे को हमने स्लिप करना है और ये डिज़ाइन बना है, इसके ऊपर वाले फंदे को हमने बुनना है। एक फंदा हम स्लिप करेंगे, ये लास्ट का फंदा है, धागा पीछे करके इसको हम सीधा बुन लेंगे, क्योंकि ये सीधी साइड है हमारी। इस तरह डिज़ाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। बैक साइड में हमने सेम सेकंड रो की तरह बनाना है। जो फंदे हमने यहाँ बुने थे उसको हम स्लिप करेंगे और जो स्लिप किया था उसको हम बुनेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, ये फंदा हमने स्लिप किया था, ये बुना हुआ फंदा है, तो स्लिप किया हुआ फंदा है, इसको अब हम इधर बुनेंगे। ये डिज़ाइन की हमारी सिक्स रो है। अब यहाँ पे हमने ऊन का कलर चेंज करना है। यहाँ पे हम मल्टी कलर में बना रहे हैं तो इसलिए ऊन का कलर हम यहाँ चेंज कर रहे हैं। अब ध्यान ये दीजिए, ये वाला तो एच का फंदा है और बीच वाले फंदे ये स्लिप किया हुआ है। स्लिप किए हुए फंदे को हमने बुनना है और जो बुना हुआ फंदा है इसको उतारना है। तो यहाँ पे हम ऊन का कलर चेंज कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम मल्टी कलर में बना रहे हैं। एच के फंदे को हमने बुन लिया है। अब हमने क्या करना है, एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, इसी फंदे को दोबारा उल्टा बुन लेंगे, फिर एक फंदा हम स्लिप करेंगे। ये वो फंदा है जो इधर हमने बुना था, और ये जो स्लिप वाला फंदा है इस पे हम एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा बुन लिया, यार्न ओवर करेंगे और दूसरी बार इसी फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे। अब ये वाला फंदा है, ये लूप के अंदर वाला फंदा है, एक बार उल्टा बुनेंगे। अब इसको निकालेंगे नहीं, यार्न ओवर करेंगे, फिर इसी फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे के हम तीन फंदे बनाएंगे। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा बन गया, धागे को ऐसे लपेटेंगे और फिर से इसी फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की सिक्स रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं सेवन्थ रो फ्रंट साइड में। अब यहाँ हमने एच के फंदे को हम बुन लेंगे या स्लिप कर लीजिए, एक ही बात है। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब तीन फंदों का हम एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। धागे को पीछे करेंगे, जो स्लिप किया हुआ फंदा था इसको स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर से तीन फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फ्रेंड्स, धागे को आगे पीछे करना हमने नहीं भूलना है। धागे को पीछे करेंगे और स्लिप वाले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे ये तीन फंदों का एक कर देंगे हम उल्टा बुनते हुए। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और तीन फंदों का हम एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करके तीन फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। धागे के एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, क्योंकि हमारी सीधी साइड है। इस तरह डिज़ाइन की सेवन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। अब बैक साइड में फिर से हमने उनका कलर चेंज करना है, यानी हमने बेस कलर को लाना है। डिज़ाइन की एट्थ रो है, बैक साइड है, पूरी रो को हमने बेस कलर से उल्टा उल्टा बुनना है। इसमें कुछ नहीं करना, पूरी रो को उल्टा उल्टा बुनना है। इस तरह आठ लाइनें बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, आपने इन्हीं आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। जब आप इन आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाएँगे तो डिज़ाइन बन के कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। फ्रेंड्स, इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप भी अपने मन चाहे रंग लगाकर इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि मेरा वीडियो आपको पसंद आएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।